नमस्कार, मैं हूं श्रद्धा, आप देख रहे हैं News24 Madhya Pradesh Chhattisgarh और आपके सबसे पसंदीदा कार्यक्रम सेहतनामा में आपके लिए आज कुछ और ख़ास लेकर आई हूं ताकि आप अपनी सेहत का ख्याल रख पाएँ, ताकि आप जान पाएँ कि कैसे आप अपनी बीमारी को, अपनी परेशानी को दूर कर सकते हैं। और आज हमारे साथ जुड़ रही हैं लाइफ केयर हॉस्पिटल इंदौर से गायनोकोलॉजिस्ट यानी कि स्त्री रोग विशेषज्ञ, निसंतान विशेषज्ञ यानी कि जिनके बच्चे नहीं हैं उन वो कांटेक्ट भी कर सकते हैं, और बृजबाला तिवारी, और उनसे हम बात करेंगे स्त्री रोग जो होते हैं उनके बारे में बात करेंगे, तमाम जानकारी लेंगे। बहुत बहुत स्वागत है आपका डॉक्टर, और बहुत बहुत शुक्रिया आपका अपना कीमती समय हमें देने के लिए। और हम आज बात करेंगे आपसे बहुत सारी, क्योंकि बीइंग अ फीमेल मेरे पास भी बहुत सवाल हैं और Madhya Pradesh Chhattisgarh की महिलाओं के भी बहुत सारे सवाल जहन में इस समय होंगे, तो मैं चाहूँगी कि हम उन्हीं बात उन्हीं सवालों के बारे में बात करें। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि अगर हम स्त्रियों की बीमारी की बात करें तो वो कौन कौन सी कॉमन डिजीज़ हैं जिसको जिसको फेस करना पड़ता है अमूमन हर स्त्री को।
आ, सबसे पहले तो नमस्ते श्रद्धा जी, और बहुत ही इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट आपने उठाया है विमेंस हेल्थ। स्त्रियों की आ, सेहत बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है क्योंकि स्त्री ही पूरे परिवार की, समाज की धुरी होती है और अगर वह सुरक्षित है, स्वस्थ है तो पूरे फैमिली का वो अच्छे से लुक आफ्टर कर सकती है। तो अगर हम स्त्रियों की मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम की बात करें तो यह एक्चुअली डिपेंड करता है किस एज ग्रुप की वह है। अगर वह एडोलेसेंट एज ग्रुप की बच्ची है, किशोर अवस्था में है, तो उसकी समस्याएं कुछ और होती है। अगर वो रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप में है, यानी कि 20 से 45 साल की उम्र में है, तो उसकी समस्याएं कुछ और होती है। और यदि वह 45 से ऊपर की है, यानी कि मीनोपॉज के बाद की अवस्था में है, तो उसकी समस्याएं कुछ और होती हैं। तो अगर हम शुरुआत से बात करें किशोरी बच्चियों की, जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट है उनके स्वास्थ्य के बारे में बात करना, क्योंकि यदि यहीं से हमारे स्वास्थ्य को हम लोग ध्यान देंगे तो यही जो बच्चियां हैं हमारी आगे जाके जब माँ बनने वाली हैं तो कई तरह की बीमारियों से वो बच सकती हैं।
हम्म
तो किशोरी स्वास्थ्य में जैसे ही बच्चियां हमारी 12-13 साल की होती हैं, उनको जब पीरियड्स आना शुरू होता है, जिसको कि हम मेनार्की कहते हैं, तो मासिक धर्म की शुरुआत के समय उनमें बहुत सारे फिज़िकल और इमोशनल मेंटल चेंजेस होते हैं, पीरियड आने की शुरुआत होती है, तो यहीं से हमें उनके स्वास्थ्य की देखभाल की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है।
हम्म हम्म
तो कई बार आपने सुना होगा बहुत सारी बच्चियाँ होती हैं जिन्हें जब पीरियड आना शुरू होता है तो कभी-कभी बहुत इरेगुलर होता है, हेवी ब्लीडिंग होती है और ऐसी उम्र में जब वो मेंटली इसके लिए प्रिपेयर्ड नहीं होती है तो शुरुआत में बहुत घबराहट होती है।
जी।
तो इस समय उन्हें बहुत सपोर्ट की ज़रूरत होती है जो कि मम्मी से, टीचर से या बड़ी दीदी से, किसी से भी मिल सकता है। और अगर वो पहले से एजुकेटेड रहे, अवेयर रहे तो ज़्यादा बेहतर होगा।
हम्म हम्म। तो ये ये आपने बड़ा अच्छे तरीके से समझाया कि हम स्टेप बाय स्टेप जानेंगे, हम उन बच्चियों के बारे में भी जानेंगे आ, क्योंकि अगर पीरियड्स शुरू हो रहे हैं या हो चुके हैं या होने वाले हैं तो वो भी एक सिचुएशन जानेंगे और समझेंगे, उसके बारे में भी बात करेंगे। आ, मैं यहीं से शुरुआत करूंगी, किन किन बातों का ख़ास ख्याल। एक तो आपने कहा कि सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है क्योंकि बच्चियों को नहीं पता होता क्या है ये, एक घबराहट भी होती है, डर भी होता है, लेकिन उसकी सही जानकारी बच्चियों तक पहुंचनी बहुत ज़रूरी है। पहली चीज़ ये। और दूसरा मैं ये भी जानना चाहूँगी डॉक्टर आपसे कि क्या सही एज होती है, क्योंकि कई बार कुछ लोगों से ये सुना है कि बच्ची की एज काफ़ी हो गई है, सोलह सत्रह साल हो गई और पीरियड शुरू नहीं हुए, तो ये क्यों होता है, इसके पीछे क्या रीजंस हैं और इसका क्या इलाज है?
बिल्कुल, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन उठाया श्रद्धा जी आपने कि सही एज क्या है। नॉर्मली ग्यारह से तेरह वर्ष की उम्र में बच्चियों को माहवारी शुरू होती है। कभी-कभी यह ग्यारह वर्ष से पहले भी होती है और कभी-कभी ये फोर्टीन के बाद भी होती है। तो यदि बहुत जल्दी होती है लाइक आठ नौ वर्ष की उम्र में तो उसको हम प्रीमेच्योर मेनार्की कहते हैं। और यदि फोर्टीन ईयर्स तक की एज में सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स आ गए हैं और पीरियड नहीं आ रहा है तो उसको डिलेड मेनार्की कहते हैं। तो अगर जल्दी पीरियड आने लगा वह भी चिंता की बात है। यदि फोर्टीन तक नहीं आया है विद सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर और सिक्सटीन तक नहीं आया है विदाउट सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स, तो यह बहुत ही चिंता की बात होती है। और ऐसे समय में आ, अगर सही उम्र में पीरियड नहीं आता है तो उन्हें डॉक्टर की सलाह की ज़रूरत होती है, ख़ासतौर पर गायनेकोलॉजिस्ट के पास जाएं, प्रॉपर चेकअप कराएं, क्योंकि कई बार कॉन्स्टिट्यूशनल होता है, यानी कि फैमिली में डिलेड चल रहा था तो थोड़ा बहुत डिलेड हो सकता है, लेकिन कई बार कुछ हार्मोनल प्रॉब्लम्स होती हैं, कुछ क्रोमोसोमल प्रॉब्लम होती है, या कभी-कभी यूट्रस नहीं भी होता है तो भी पीरियड की शुरुआत नहीं होती। तो इसलिए हमें कारण ढूंढना ज़रूरी होता है और उसके अकॉर्डिंग ट्रीटमेंट करना ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर डिलेड मेनार्की है और इसका हाइट से भी रिलेशन होता है, अगर पीरियड नहीं आया और सही समय पर इलाज नहीं शुरू किया तो कई बार बोन ग्रोथ जो होती है वो अरेस्ट हो जाती है और फिर हाइट भी नहीं बढ़ पाती है।
हम्म।
तो इसलिए इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि बारह से चौदह वर्ष की उम्र में माहवारी शुरू हो जाए और यदि नहीं शुरू हो रही है तो प्रॉपर डॉक्टर के पास, गायनेकोलॉजिस्ट के पास चेकअप कराएं।
हम्म हम्म। आ, ये तो हो गई कि बच्चियों के टाइमली अगर पीरियड्स शुरू नहीं होते हैं तो आपको बहुत ज़रूरी है डॉक्टर के पास जाना। एक चीज़ और मैं जानना चाहूँगी, वो ये डॉक्टर आ, कि कई बार अमूमन जो अट्ठारह साल से ज़्यादा उम्र हो गई या फिर हम लोगों की एज की भी थर्टी प्लस के लोग, आ, ये भी आ, होता है कि कई बार पीरियड्स टाइमली नहीं आते हैं, दस दिन, बीस दिन, तीस दिन ऐसे भी लेट हो जाते हैं। तो क्या उसको कॉमन समझा जाए कि अगर दस दिन से ऊपर हो गई डेट तो लगे कि ठीक है, कोई इतनी चिंता की बात नहीं है, या तुरंत डॉक्टर का सहारा लेना ज़रूरी है?
देखिए, नॉर्मल जो पीरियड्स का इंटरवल होता है वो twenty eight to thirty days होता है, plus minus seven days is okay. अब कुछ स्थितियां ऐसी होती हैं जिसमें कि पीरियड्स बहुत इरेगुलर हो सकते हैं, जैसे कि आपने सुना होगा आजकल पीसीओडी की समस्या बहुत ज़्यादा हो रही है, यानी कि पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिसीज़, और इसमें हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाता है और इसका थोड़ा सा जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन होता है, यानी कि फैमिली में कहीं कुछ ब्लड प्रेशर, शुगर, थायराइड ऐसी समस्या होती है।
हम्म
तो पीसीओडी में पीरियड्स बहुत इरेगुलर हो सकता है, कभी-कभी दो से तीन महीने में आता है, कभी-कभी दवाइयाँ देने पर ही, यानी कि हार्मोन की दवाई देने पर ही पीरियड आता है। तो अगर प्लस माइनस सेवन डेज है then it's okay. Ten days भी वी कैन से कि चालीस दिन में भी पीरियड आ रहा है और चार पाँच दिन बराबर ब्लीडिंग हो रही है तो ठीक है, लेकिन उससे ज़्यादा अगर इरेगुलर हो रहा है तो एटलीस्ट एक बार चेकअप करा लें, एक सोनोग्राफी हो जाए, कुछ नॉर्मल हार्मोन्स होते हैं थायराइड, प्रोलैक्टिन वगैरह, उनकी जांच हो जाए। और अगर आपको चालीस से पैंतालीस दिन में हर महीने आ रहा है पीरियड तो ठीक है, फिर वो आपका कॉन्स्टिट्यूशनल है, यानी कि उसमें बहुत ज़्यादा चिंता की बात नहीं है। लेकिन यदि बहुत जल्दी पीरियड आ रहा है, पंद्रह से बीस दिन में ही पीरियड आ रहा है, तो इतनी जल्दी जल्दी पीरियड आने से आपको फिर ब्लड लॉस भी होता है, खून की कमी भी हो सकती है।
हम्म हम्म
तो अगर बहुत कम इंटरवल से आ रहा है या बहुत डिलेड हो रहा है तो कारण पता करना बहुत ज़रूरी है।
हम्म हम्म हम्म। ये तो पीरियड्स की बात हुई। अब थोड़ा इससे एक स्टेप आगे वो प्रेग्नेंट लेडीज़ के बारे में जानना चाहूँगी। आपकी स्पेशलिटी भी है, बहुत सारे कपल्स आपके पास आते होंगे और एक ये ये बड़ी समस्या हो जाती है कपल्स के सामने अगर वो फैमिली प्लान करना चाह रहे हैं लेकिन कुछ हो नहीं पा रहा, फैमिली प्लान नहीं हो पा रही है, वो उनकी तमाम कोशिशों के बावजूद भी आ, आ, उनको निराशा ही हाथ लगती है।
तो ये क्यों ये कंडीशंस बनती हैं, पहली चीज़, और ट्रीटमेंट इसका, क्योंकि कई बार लोग हर जगह से हार जाते हैं, फिर जो कहते हैं ना डॉक्टर्स की दवाओं की नहीं दुआओं की ज़रूरत है, तो लोग उसका सहारा भी लेते हैं। तो फिर इसमें इसका ट्रीटमेंट कितना सक्सेसफुल है, क्योंकि अब इसके लिए तो बहुत सारे आईवीएफ और ना जाने क्या क्या ट्रीटमेंट्स भी आ गए हैं।
तो श्रद्धा जी, ये बहुत ही अभी समस्या बढ़ती जा रही है। पहले हमारे यहाँ इतना इनफर्टिलिटी का प्रॉब्लम नहीं था, पर अभी इन दिनों में इनफर्टिलिटी के काफ़ी कपल हम लोग देखते हैं और कहते हैं कि यदि किसी की शादी हुई है और उन्होंने कोई कॉन्ट्रासेप्शन यूज़ नहीं किया है, यानी कि उन्होंने कोई गर्भ निरोधन का साधन यूज़ नहीं किया है, तो अगर रेगुलर रिलेशनशिप में है, यानी हस्बैंड वाइफ साथ में रह रहे हैं, ऐसा नहीं है कि ट्रांसफरेबल जॉब है, तो उन्हें साल भर में प्रेगनेंसी आ जानी चाहिए या फिर दो साल के अंदर। तो 90 परसेंट कपल जो होते हैं वो विद इन अ ईयर कंसीव कर लेते हैं और बचे हुए 10 परसेंट और दूसरे साल में कंसीव कर लेते हैं। लेकिन यदि शादी के दो साल हो गए हैं, कोई गर्भ निरोधन यूज़ नहीं कर रहे हैं और फिर भी प्रेगनेंसी नहीं आ रही, यानी कि फर्टिलिटी में प्रॉब्लम है, तो इस कपल को फिर डॉक्टर की सलाह की ज़रूरत होती है। और ख़ास तौर पर जब शादी लेट एज में हुई हो, यानी कि अगर शादी 20 से 25 साल की उम्र में हुई है तो तो ठीक है, हमारे पास समय होता है। लेकिन यदि शादी महिला की उम्र 35 साल हो रही है तो फिर हमारे पास समय कम होता है। अब हम बात करें कारण की, तो जो इनफर्टिलिटी का कारण होता है लगभग 30 परसेंट फीमेल में होता है, इतना ही 30 परसेंट ही लगभग मेल पार्टनर में भी हो सकता है और 20 परसेंट दोनों में कॉमन हो सकता है। अब हमारे यहाँ जो है फीमेल को सारा इन्वेस्टिगेट कर लिया जाता है कई बार और मेल पार्टनर पर ध्यान नहीं दिया जाता है, जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात है। और जब भी फर्टिलिटी की प्रॉब्लम आए तो हस्बैंड वाइफ दोनों एक साथ पहली बार डॉक्टर के पास जाएं और अगर उन्हें कोई बड़ी समस्या नहीं है, यानी कि कोई थायराइड की प्रॉब्लम नहीं है, वज़न ज़्यादा नहीं है, पीरियड्स रेगुलर नहीं है, पीरियड्स रेगुलर है उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो फिर कुछ रूटीन टेस्ट करके हम लोग सलाह देते हैं कि आप थोड़े दिन ऐसे ट्राई करिए। लेकिन यदि उम्र ज़्यादा हो गई है और दो तीन साल निकल गए हैं तो फिर हमें कारण ढूंढना पड़ते हैं। अब महिला की बात करें तो महिलाओं में जो कारण होते हैं, एक मुख्य कारण होता है कि अंडों का ना बनना, अंडों का ना बढ़ना और अंडों का रप्चर ना होना, यानी कि ओव्यूलेशन की प्रॉब्लम।
हम्म।
अब जैसे कि हर माहवारी में हर लड़की को 12-13 साल की उम्र से जब से उसको पीरियड आना शुरू होता है, हर महीने ओव्यूलेशन होता है और वो जो ओव्यूलेशन का टाइम होता है वो फर्टाइल टाइम होता है। तो अगर ओव्यूलेशन नहीं हो रहा है तो हम ओव्यूलेशन के लिए कुछ मेडिसिन्स या इंजेक्शन शुरू करते हैं।
अंडों की समस्या नहीं है तो कई बार ट्यूब्स की प्रॉब्लम होती है। ट्यूब्स यानी कि फेलोपियन ट्यूब्स जिसको कहते हैं। फेलोपियन ट्यूब्स का जो काम होता है अंडे और शुक्राणु को मिलाना होता है, जिसको जिसके द्वारा फर्टिलाइजेशन होता है और फर्टिलाइज्ड होने के लिए ट्यूब का चालू होना बहुत ज़रूरी होता है। तो फिर हम उस समय फिर उनकी ट्यूब की टेस्ट करते हैं कि ट्यूब चालू है कि नहीं। कई बार यूट्रस में प्रॉब्लम होता है कि यूट्रस में अंदर की लाइनिंग अच्छे से नहीं बन रही है, जो हर महीने बननी है और शेड होनी होती है, एंडोमेट्रियम जिसे कहते हैं, जिस पे कि बच्चा चिपकता है, एम्ब्रियो जिस पर इम्प्लांट होता है।
जी।
अगर ये लाइनिंग अच्छे से डेवलप नहीं हो रही है, पहले कभी कोई टीबी की बीमारी के कारण लाइनिंग अच्छे से नहीं बनती तो भी प्रेगनेंसी नहीं आ पाती। तो इस तरह से ट्यूब की प्रॉब्लम हो सकती, ओवरी की प्रॉब्लम हो सकती, यूट्रस की प्रॉब्लम हो सकती, या कई बार हार्मोन्स बैलेंस में नहीं होते हैं, हाइपोथायरॉयडिज्म है, हाइपरप्रोलेक्टिनीमिया है और उसमें फिर रेगुलर ओव्यूलेशन नहीं हो रहा है, इम्प्लांटेशन नहीं हो पा रहा है, तो इस तरह से महिला की ये समस्या होती है। पुरुषों की समस्या होती है कि जो सीमन में स्पर्म काउंट होता है या स्पर्म की मोटिलिटी होती है उसमें कुछ प्रॉब्लम हो तो पुरुषों का यूजुअली एक ही टेस्ट होता है इनिशियली सीमेन एनालिसिस। अगर वो नॉर्मल है तो फिर ज़्यादा टेस्ट नहीं होती, या कई बार कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होती है and they are not able to maintain physical relation, तो उन्हें कई तरह के मिथ्स होते हैं, हेजिटेंसी होती, तो उन्हें जस्ट एक काउंसलिंग की ज़रूरत होती है। फिर कभी-कभी जैसे मैंने अभी बात की थी पीसीओडी, पीसीओडी में एनोवुलेशन बहुत कॉमन है, यानी कि अंडे बन नहीं पाते, बढ़ नहीं पाते, रप्चर नहीं हो पाते, तो उसमें कभी हमें ओव्यूलेशन सपोर्ट की ज़रूरत होती है।
हम्म।
और कभी दोनों ही कपल में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है और फिर भी प्रेगनेंसी नहीं होती, उसको हम अनएक्सप्लेन्ड इनफर्टिलिटी कहते हैं।
हम्म।
तो ट्रीटमेंट जो होता है अकॉर्डिंग टू प्रॉब्लम होता है। मान लीजिए हस्बैंड का सीमन काउंट कम है तो हम उन्हें कुछ मेडिसिन देते हैं, कारण ढूंढते हैं सीमन काउंट क्यों कम है। कभी-कभी एक वेरिकोसील की समस्या होती है तो उसके लिए इलाज दिया जाता है। कभी-कभी सीमन में स्पर्म काउंट तो ठीक है लेकिन मोटिलिटी नहीं है, तो स्पर्म की मोटिलिटी इम्प्रूव करने के लिए कुछ मेडिसिन दी जाती है। इसी तरह कभी जो फीमेल पार्टनर है उसको ट्यूब अगर ब्लॉक है, ट्यूब अगर ब्लॉक है तो ट्यूब ओपन करने की कुछ सर्जिकल इंटरवेंशन होती है, लेकिन यदि एज ज़्यादा है, अंडे कम है और ट्यूब ब्लॉक है, जब ऐसी स्थिति होती है तो फिर उस दशा में हम टेस्ट ट्यूब का सहारा लेते हैं।
हम्म। यानी कि यानी कि अब आज वो टाइम इतना एडवांस हो चुका है डॉक्टर कि समस्याएं अगर हैं भी तो उन समस्याओं का निदान भी है, उनका समाधान भी है, और फिर ये कोई कपल सोच के निराश ना हो जाए कि हमारा बच्चा नहीं हो सकता।
अगर ट्यूब ब्लॉक है तो हमें टेस्ट ट्यूब बेबी में जाना होता है।
तो अब इतना साइंस ने इतना तो अचीव कर लिया है कि इतना परेशान होने की, और वो लोग निराश हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, टूट जाते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं कई कपल्स।
वो नौबत बहुत रेयर देखने को मिलेगी। ये तो बात हो गई कि अगर आप कंसीव नहीं कर पा रहे हैं। अब कंसीव होने के बाद एक एक विमेन की लाइफ में बहुत सारे चेंजेस आते हैं, मुझसे ज़्यादा आपको बहुत बेहतर तरीके से पता होगा क्योंकि वो आप ही का फील्ड है। अब उस समय कैसे ख्याल रखना है एक वुमन को, क्योंकि पूरे नौ महीने उसको अपना भी ख्याल रखना है, अपने बच्चे का भी ख्याल रखना है और बहुत सारी परेशानियों परेशानियां भी कई बार सामने आती हैं।
बिल्कुल। श्रद्धा जी, इस क्वेश्चन के आंसर के पहले मैं एक थोड़ा सा एड ऑन करना चाहूँगी पिछले क्वेश्चन में कि हमने जो बात की कि ट्यूब में प्रॉब्लम है, ओवरी में प्रॉब्लम है या यूट्रस में प्रॉब्लम है। कभी कभी एक रेयर एनॉमली होती है जिसको एम आर केज कहते हैं, जिसमें कि यूट्रस नहीं होता है, ओवरी होती है। तो हमारे पास कुछ कपल ऐसे भी ट्रीटमेंट लिए हैं जहाँ पे कि महिला को माहवारी नहीं आती, उसको यूट्रस नहीं है, बट उसके पास ओवरी है, उसके पास खुद के अंडे हैं। तो हम ऐसी दशा में उस महिला के अंडे उसके हस्बैंड के शुक्राणु से एम्ब्रियो बना के किसी और महिला के फैमिली में किसी रिलेटिव के यूट्रस में भी हम उनका जेनेटिक बेबी कर सकते हैं। तो मुझे लगा ये एक इंपॉर्टेंट बात है जो मुझे शेयर करनी चाहिए।
हम्म।
और इस तरह के कुछ कपल हमारे यहाँ इलाज ले चुके हैं जो अपने फैमिली के ही मेंबर में सरोगेसी करके, और वो उनका जेनेटिक चाइल्ड हो जाता है, यानी कि डीएनए वो हस्बैंड वाइफ से मैच करता है। So this I wanted to share.
हम्म।
And अब मैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन पे आती हूँ कि आफ्टर कंसीविंग, एक बार प्रेगनेंसी आ गई है तो उस समय कैसे ध्यान रखना है। तो पहली बात तो प्रेगनेंसी ट्राई करें कि हम प्लान प्रेगनेंसी करें, और प्रेग्नेंट होने के पहले ही अगर फॉलिक एसिड वगैरह कुछ शुरू करते हैं तीन महीने पहले, तो बहुत सारी जन्मजात बीमारियां जो शिशु में हो सकती है, क्लेफ्ट लिप पैलेट है, न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट है, कार्डियक एनॉमलीज है, तो ये हम रोक सकते हैं। थायराइड की अगर प्रॉब्लम है, किसी को डायबिटीज़ है, तो उस सबको हम कंट्रोल करें। किसी महिला को एपिलेप्सी की दवाई चल रही है तो वो दवाई जो भी सेफ हो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, पहले हम उस पर शिफ्ट करें, यानी कि प्री प्रेगनेंसी अगर हम काउंसलिंग ले लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। उसके बाद जब प्रेग्नेंट हो जाते हैं तो अब ये जो नौ महीने का सफ़र है ये बहुत ही वैसे खूबसूरत सफ़र है, क्योंकि उस कपल की लाइफ में एक नया शिशु आने वाला है। बट जैसे ही कंसीव होते हैं तो कई बार बहुत सारे विचार कपल के मन में आते हैं, फैमिली सोचती है कैसे होगा क्या होगा, तो बहुत सारे उनको मिथ्स और टेंशन्स भी होते हैं। तो हम प्रेगनेंसी के नौ महीने को तीन तीन महीने के ट्राइमेस्टर में बांटते हैं। शुरू के तीन महीने बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होते हैं, जिसमें कि शुरू शिशु की बनने की शुरुआत होती है, सारे अंग बनते हैं। तो इस समय बहुत कम मेडिकेशंस दी जाती है, बहुत सारी दवाइयाँ बच्चे के ऊपर ख़राब असर करती, तो इस समय सिर्फ फॉलिक एसिड और B six B twelve vitamin दिए जाते हैं और किसी तरह का रेडिएशन एक्सपोजर नहीं होना चाहिए इस समय। और जो मिनिमम टेस्ट होते हैं कि हीमोग्लोबिन कितना है, शुगर तो नहीं है, थायराइड तो नहीं है, एक H I V H B S antigen, ये सब हम टेस्ट करते हैं। शुरुआती सोनोग्राफी की जाती है कि एक ही शिशु है, कई बार एक से ज़्यादा होते हैं और कभी-कभी ट्यूब में प्रेगनेंसी होती तो वो तो नहीं, ये सब देखा जाता है। तो शुरुआत में नौशिया वॉमिटिंग की जो समस्या होती है उसके लिए कुछ सप्लीमेंट दिए जाते हैं। इस तरह शुरू के तीन महीने में आ, बहुत इम्पॉर्टेंट होता है क्योंकि 11 टू 13 वीक्स में बेबी लगभग काफ़ी बन जाता है।
हम्म।
उसके बाद जो बीच के तीन महीने होते हैं उसमें वीमेन आयरन कैल्शियम सब कुछ लेती ताकि जो शिशु बढ़ रहा है उसको पर्याप्त खून का दौर मिले, उसका वेट अच्छा रहे। अब लास्ट के तीन महीने में प्रेगनेंसी रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, जैसे प्रेगनेंसी के साथ ब्लड प्रेशर बढ़ना, जो कि अराउंड फाइव टू टेन परसेंट वीमेंस में हो सकता है और इसका कोई कारण नहीं होता है कि किस में बढ़ेगा, क्यों बढ़ेगा। इसको हम प्रेगनेंसी इंड्यूस हाइपरटेंशन कहते हैं। आपने सुना होगा कि पहले समय में डिलीवरी के दौरान कई बार झटके आ गए, तो ये प्रेगनेंसी इंड्यूस हाइपरटेंशन के कारण होता है और कभी-कभी ये बहुत खतरनाक स्थिति में हो जाता और इस समय गर्भस्थ शिशु तो दूसरे नंबर पर हो जाता। हमारे लिए गर्भस्थ महिला की स्वास्थ्य बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है क्योंकि उसको बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस ड्यूरिंग लेबर हो सकते हैं, झटके आ सकते हैं, दिमाग की नस फट सकती है, ब्लीडिंग ज़्यादा हो सकती है, तो एक तरह से ये बहुत ख़तरनाक स्थिति हो सकती है।
हम्म। हम्म।
तो इसके लिए यदि वो शुरू से प्रॉपर चेकअप करवा रही हैं, बीपी रेगुलर रीडिंग हो रही है, विटामिन सप्लीमेंट हो रहा है, कैल्शियम ले रहे हैं, तो काफ़ी हद तक वो कंट्रोल रहता है।
जी जी। आ, आ, पहले इतनी प्रॉब्लम्स प्रेगनेंसी में नहीं आती थी जितने कॉम्प्लिकेशंस अब देखने में मिलते हैं, क्योंकि हमने बड़े बुजुर्गों से भी सुना है कि हमारे समय पर ऐसा नहीं होता था, कंप्लीट बेड रेस्ट अब कह दिया जाता है क्योंकि कुछ कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। क्या रीजंस होते हैं डॉक्टर उसके पीछे? क्या आज आज की हमारा जो रूटीन एक अलग तरीके का हो गया है, खान पान कुछ में बदलाव आ गया है, ये है, या फिर एक शारीरिक तौर पर देखें तो बॉडी टू बॉडी डिपेंड करता है?
आ, कुछ हद तक सही है श्रद्धा जी, पर पूरी तरह ऐसा नहीं है कि आ, पहले ये सब नहीं होता था, पहले भी होता था। अगर हम देखें बीस तीस साल पहले की हमारी मैटरनल मोर्टेलिटी यानी कि ड्यूरिंग डिलीवरीज महिलाओं के मृत्यु दर काफ़ी ज़्यादा थी, जो काफ़ी हद तक कम आ गई है। तो ऐसा नहीं है कि अभी समस्याएं बढ़ गई है, ये है कि समस्याएं हम डायग्नोस करने लगे हैं, और हमें जैसे कि अभी बात हुई सोनोग्राफी से हमें काफ़ी हद तक पहले से पता चल जाता है। एक स्थिति होती है प्लेसेंटा प्रीविया, यानी कि उसमें गर्भनाल नीचे होती है, तो पहले ये पता नहीं चलता था और कई बार ड्यूरिंग लेबर मदर और बेबी को बहुत रिस्क होता था, जो कि अब हम सोनोग्राफी से पहले पता कर लेते हैं।
हम्म। हम्म।
और जब ये पता चल जाता तो इस स्थिति में हम बेड रेस्ट के लिए बोल देते हैं।
हम्म।
तो पहले हम सुनते थे कि पाँच छः बार बच्चे ठहरे, दो बार अधूरे गिर गए, एक बार ऐसा हो गया। अभी ऐसा नहीं है, एक दो क्वालिटी बच्चे होते हैं और हमें पहले से काफ़ी हद तक पता चल जाता है। दूसरी बात आपकी बिल्कुल सही है कि जो हमारा लाइफस्टाइल है, डिलेड एज ऑफ मैरिज है या डिलेड एज ऑफ प्रेगनेंसी है, कई बार बिकॉज ऑफ कैरियर जो है हम लोग प्रेगनेंसी को डिले करते हैं। जो प्रेगनेंसी की सही एज है वो लाइक ट्वेंटी टू थर्टी फाइव होती है। अगर हम थर्टी फाइव के बाद प्रेगनेंसी प्लान करते हैं तो बहुत सारे मेडिकल डिसऑर्डर हैं जो उम्र बढ़ने के साथ होते हैं, जैसे कि ब्लड प्रेशर है, शुगर है, तो उसके एसोसिएटेड कॉम्प्लिकेशंस का डर रहता है। दूसरा लाइफस्टाइल वेरी इंपॉर्टेंट कि बहुत सिडेंट्री लाइफस्टाइल हो गया। पहले लोग फिजिकल वर्क करते थे, अभी पूरे समय बैठे रहते हैं, तो जो जॉइंट में और जो सब हमारे फिजिकल ऑर्गन्स में जो फ्लेक्सिबिलिटी होती थी, अभी हम मेंटली बहुत थके रहते हैं और पीस ऑफ माइंड नहीं होती, तो पीस ऑफ माइंड ना होने के कारण ब्लड प्रेशर और ये समस्याएं भी होती है। तो काफ़ी हद तक हमारा लाइफस्टाइल जिम्मेदार है।
हम्म।
तो हमें एक बैलेंस रखना चाहिए कि हम मॉडर्न मेडिकल फैसिलिटी को यूज़ करें, बट हमारा लाइफस्टाइल जो है वो आ, हम जितना नेचुरल रखें, यानी कि सुबह जल्दी उठें वो भी बहुत इम्पॉर्टेंट है, रात में जल्दी सोएं।
बिल्कुल। और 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 आजकल वही वही बदल गया है, हमारा लाइफस्टाइल बहुत ज़्यादा चेंज हो चुका है और शायद वही एक एक कहीं ना कहीं एक रीज़न वो भी है जिस वजह से ये दिक्कत आती है। डॉक्टर, बहुत अच्छा लगा आपसे बातचीत करके। मुझे पूरी उम्मीद है जो महिलाएं ये कार्यक्रम अभी देख रही होंगी उनको उनके सवालों के जवाब ज़रूर मिले होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू आपका अपना कीमती समय देने के लिए। और फिलहाल इस कार्यक्रम में इतना ही, लेकिन बाकी खबरों के लगातार बने रहिए News24 Madhya Pradesh Chhattisgarh के साथ।